आज जब तुम मंदिर आई मेरे पास तो मेरी मूर्ति के सामने बहुत रोई। तुम्हारे आँसू देखकर मैं भी तड़प उठा। मेरी बच्ची, मैं सब जानता हूँ, तुम्हारी लाइफ में बहुत उथल पुथल चल रही है। तुम्हारा पति और उसका परिवार तुम्हें मान सम्मान नहीं देता। मुझे बहुत दुख होता है मेरी बच्ची, मैं तुम्हारे लिए कोशिश कर रहा हूँ कि सब ठीक हो जाए, पर हर चीज़ का वक्त होता है, टाइम भी लगता है। मेरी बच्ची, मैं काम कर रहा हूँ इसके लिए, सब ठीक हो जाएगा। रात को शायद तुम्हारे पति ने तुम्हारे पर हाथ उठाया, इसलिए तुम बहुत दुखी हो। मैं कई बार मालिक से भी पूछता हूँ कि मालिक, तेरी इस रंग बिरंगी दुनिया में इंसान इतना निर्दयी क्यों है? पत्नी से ही पति की ताकत होती है, पत्नी ही पति की परछाई है, पत्नी के बिना पति की गृहस्थी अधूरी है। ये पुरुष कब समझेगा, कब जानेगा पुरुष, कब देगा स्त्री को अहमियत। जो दुख में साथ दे वही सच्चा साथी होता है। पति और पत्नी एक दूसरे के सच्चे साथी होते हैं, दो शरीर और एक प्राण होते हैं। पति पत्नी की आत्मा है और पत्नी पति की। जब एक को ठेस लगती है तो दूसरे के मुख से आहा निकलती है। ईश्वर जानता है कि इस संसार में दुख, दर्द, वेदना सुख से कहीं या, ज़्यादा है। ऐसी दुनिया में कोई भी इंसान अकेले नहीं जी सकता। इसलिए तो ईश्वर ने स्त्री पुरुष की जोड़ी बनाई कि एक दूसरे के साथ रहते हुए एक दूसरे के दुख में हम दर्द बने, एक दूसरे के दुख को महसूस करें। जब पति शादी के समय सात फेरों में अपने पत्नी का साथ निभाने का वचन देता है, वचन देता है कि वो उसे दुख नहीं देगा, हर कदम पर उसका साथ निभाएगा, पर पत्नी इसी भरोसे पर ससुराल में प्रवेश करती है। जब उसे पता चलता है कि शादी के समय दिए गए वचन को उसका पति नहीं निभा रहा, साथ छोड़ रहा है, तो पत्नी पर मानो पहाड़ टूट पड़ता है। उसे लगता है कि सारी दुनिया उसके खिलाफ हो गई। लेकिन यही पति अगर हर ही हर शर्त पूरी करता है, वचन निभाता है, पत्नी के हर दुख सुख में साथ देता है, तो सारी दुनिया खिलाफ होने के बाद भी पत्नी का हौसला नहीं टूटता। अगर पति साथ दे तो जो घर परिवार होता है वो भी बहू का साथ देता है। अगर पति खिलाफ हो तो परिवार भी साथ नहीं देता।
शादी के बाद जब दुल्हन अपना मायका छोड़कर पराए घर में अपना घर बनाने के लिए आती है तो ससुराल वालों को उसका आदर करना चाहिए, उसे अपने परिवार का सदस्य बनाना चाहिए, उसके साथ बेटी जैसा व्यवहार करना चाहिए। उसे कभी एहसास ही ना हो कि वो पराई है। उसी तरह बहू को भी अपने ससुराल वालों को मान सम्मान देना चाहिए, अपना माँ बाप समझना चाहिए, पति को भी इज्जत देना चाहिए। तभी तो घर परिवार सुखी रहता है, खुश रहता है। अगर घर परिवार में खुशियाँ हों तो लक्ष्मी भी आती है, मालिक भी खुश होता है। पर ये इंसान सुख तो चाहता ही नहीं, शांति तो चाहता ही नहीं। ये अपने सुखों में खुद ही आग लगा देता है इंसान। क्यों नहीं समझता? पर मेरी बच्ची, तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे लिए सारी कोशिश कर रहा हूँ। तुम्हारे प्यार ने मुझे जीत लिया है, तुम्हारी सहन शक्ति ने मुझे जीत लिया है। मेरा कहना मानो, एक ये जो ऊदी है ना, इसको पानी में घोलकर अपने पति को पिलाया करो। जो उसका स्वभाव है और मन है वो बदलेगा, वो सब समझेगा, एक दिन तुम्हारी अहमियत समझेगा, वो जानेगा कि उसके बिना तुम्हारा कोई अस्तित्व ही नहीं, वो तुम्हारे प्यार को पहचानेगा। बस तुम थोड़ा सहन शक्ति करो और शांत रहो, किसी को जवाब मत दिया करो। समय उनको जवाब देगा, वो सब सुधर जाएंगे। मैं उनको सुधारने की कोशिश कर रहा हूँ, उनके विचार बदलने की कोशिश कर रहा हूँ। बस तुम रोया मत करो, जब तुम रोती हो ना मुझे बहुत दुख होता है। तुम खुश रहा करो, मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। सच में अगर पति अच्छे हों तो औरत की ज़िंदगी की सबसे बड़ी दौलत है, क्योंकि अगर वो अच्छे होंगे तभी तो औरत को मान सम्मान मिल पाता है। मैं तो बाबा की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जो मेरे जीवन साथी हैं बहुत अच्छे हैं बाबा की दया से। मैं जब बाबा की भक्ति में लगी तो मैंने बाबा से प्रार्थना की कि बाबा उन्हें भी अपना भक्त बना दो ताकि हमारे लिए रास्ता आसान हो जाए। जब दोनों एक एक ही भक्ति में जुड़ते हैं ना तो रास्ता आसान हो जाता है। और हमारे जीवन में बहुत स्ट्रगल आया, मेरे जो पति के सब काम बंद हो गए, पर मेरे पति का स्वभाव अच्छा था। हम दोनों ने मिलजुल कर जो हमारा संघर्ष का टाइम था वो बिताया। बहुत जल्दी बीत गया अगर घर में प्यार हो तो। आप मानोगे मैं शिरडी साल में चार बार जाती और जो मेरे पति हैं उन्होंने मुझे कभी मना नहीं किया।
मैं ग्रुप लेके जाती थी और एक हफ़्ता वहाँ रहती, जबकि घर में पीछे खाने पीने की प्रॉब्लम होती, पर वो कहते थे कि मैं कर लूँगा, सब एडजस्ट कर लूँगा, तुम जाओ, तुम्हारे इस काम में खुशी है। उन्होंने हमेशा मेरी खुशियों का ध्यान रखा। अगर पति आपकी खुशियों का ध्यान रखते हैं तो आपके, आपको अपने पति पर बहुत प्यार आता है, आप उनका बहुत इज्जत और मान सम्मान करते हैं। तो मैं तो बस बाबा से यही कहूँगी कि बाबा सब पुरुष लोगों को सद्बुद्धि दो कि वो स्त्री को मान सम्मान दें। और मेरे जो पति उन्होंने मुझे किसी काम के लिए कभी भी मना नहीं किया। मैंने अगर कहीं जाना हो, मम्मी घर भी जाना हो या कुछ भी करना हो, तो कहते थे कि तुम खुद समझदार हो, तुम भी तो इतनी बड़ी हो, तुम अपने डिसीज़न ले सकती हो। तो मुझे बहुत खुशी होती उनकी बात सुनकर। सच में अगर हर औरत के पति ऐसे हों तो उनकी लाइफ में, ज़िंदगी में खुशहाली रहे। मुझे तो कभी लगा ही नहीं कि मेरा मायका और ससुराल में कुछ फ़र्क लगा। मायके में भी पूरी आज़ादी थी और आगे ससुराल में भी पूरी आज़ादी मिली। पैसा तो आनी जानी चीज़ होती है, एक अगर स्वभाव नेचर अच्छा है तो ज़िंदगी में खुशियाँ रहती हैं। बस आज इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हो सके तो शेयर भी करें। ओम साई राम। और कमेंट बॉक्स में ओम साई राम ज़रूर लिखें।